Hello दोस्तों, मैं doctor Suhel Dalal Sanjivani Ayurveda hospital Surat Gujarat से, और आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel doctor Dalal's Ayurveda में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं गुर्दे की पथरी के बारे में, यानी कि यूरिनरी स्टोन के बारे में। आज हम जानेंगे यूरिनरी स्टोन किन कारणों की वजह से होता है और आयुर्वेद में कौन सी ऐसी बेहतरीन हर्ब्स अवेलेबल हैं कि जिनकी मदद से हम यूरिनरी स्टोन को ठीक कर सकते हैं। आज का ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, हम यूरिनरी स्टोन के बारे में बात करते हैं। पूरी दुनिया में अगर देखने जाए तो दस प्रतिशत लोग जो है वो यूरिनरी स्टोन यानी कि गुर्दे की पथरी की समस्या से पीड़ित हैं। और अगर इंडिया की बात करें तो पंद्रह प्रतिशत से ज्यादा यानी कि पंद्रह करोड़ से ज्यादा लोग जो है वो यूरिनरी स्टोन की समस्या से पीड़ित हैं। तो दोस्तों, हम देखते हैं कि कौन से ऐसे कारण हैं कि जिसकी वजह से यूरिनरी स्टोन यानी कि गुर्दे की पथरी जो है वो होती है। आयुर्वेद में ऐसा कहा गया है कि जब कफ की वृद्धि होती है यूरिन में, यूरिन में जब कफ की वृद्धि होती है तब उसमें से स्टोन का निर्माण होता है। अब कुछ ऐसे कारण हैं कि जिसकी वजह से यूरिनरी स्टोन जो है वो निर्माण होता है। ऐसे कारणों में सबसे पहला कारण हम अगर देखने जाएं तो हमारे खुराक में शुगर यानी कि मीठापन, फैट यानी कि फैट वाला चर्बी वाला खाना, एनिमल प्रोटीन यानी कि बहुत ज्यादा प्रोटीन वाली चीजें, ऑक्सलेट रिच फूड और ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, इन चीजों का जो लोग ज्यादा सेवन करते हैं उन लोगों को यूरिनरी स्टोन यानी कि गुर्दे की पथरी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। दूसरा एक महत्वपूर्ण कारण यह है कि जो लोग पानी का इंटेक कम करते हैं, जिन लोगों के फूड में, जिन लोगों की लाइफस्टाइल में पूरे दिन में बहुत कम पानी का इंटेक होता है, नॉर्मली इंसान को पूरे दिन में तीन लीटर पानी का इंटेक करना चाहिए। जिन लोगों का पानी का इंटेक कम होता है उनका यूरिन जो है वो घट हो जाता है और उसमें से भी जो है स्टोन का निर्माण होता है। उसके बाद एक महत्वपूर्ण कारण जो आजकल की लाइफस्टाइल में देखा जाता है वो सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, यानी कि हमारा बैठने वाली जीवन शैली जिसमें ज्यादा कामकाज ना होना और पूरे दिन बैठे रहने वाली जीवन जिंदगी होती है, जिनकी सेडेंटरी लाइफस्टाइल होती है, उन लोगों को यूरिनरी स्टोन होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। जो लोग वार्म एटमॉस्फेयर में यानी कि गर्म आबोहवा में रहते हैं उन लोगों को यूरिनरी स्टोन होने के चांस बढ़ जाते हैं।
मोटापा यूरिनरी स्टोन का एक कारण है। जिनको गाउट होता है, जिनके ब्लड में यूरिक एसिड बढ़ जाता है, वैसे लोगों को, जिन लोगों को बार बार यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो जाता है, जिनको यू टी आई की बहुत ज्यादा तकलीफ होती है, वैसे लोगों को यूरिनरी स्टोन यानी कि गुर्दे की पथरी होने के चांस बढ़ जाते हैं। जो लोग हाइपरथायरॉयडिज्म से पीड़ित हैं या जिनको कोलाइटिस है, वैसे लोगों को भी चांसेस बढ़ जाते हैं। कुछ ऐसी मेडिसिन है जैसे कि एसिडिटी की दवाई, एंटासिड्स का रेगुलर मात्रा में सेवन करने वाले लोगों को गुर्दे की पथरी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और जो लोग हाइपरटेंशन की यानी कि हाई ब्लड प्रेशर की दवाई लेते हैं, उन लोगों को भी यूरिनरी स्टोन होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। कुछ सप्लीमेंट्स जैसे कि कैल्शियम के सप्लीमेंट्स हैं या विटामिन डी के सप्लीमेंट्स का ओवरडोज होने की वजह से भी यूरिनरी स्टोन होने के चांस बढ़ जाते हैं। तो ये मैंने आपको कुछ कारण बताए कि जिन कारणों की वजह से यूरिन में, गुर्दे में जो है वो पथरी बन बनना शुरू हो जाती है। अब हम देखते हैं कि ये जो गुर्दे की पथरी है, यूरिनरी स्टोन है, उसकी पूरी बनने की प्रक्रिया किस प्रकार से होती है। सबसे पहले मेटाबॉलिक डिस्टर्बेंस होता है, यानी कि आयुर्वेद के हिसाब से हम देखने जाए तो धात्वाग्नि मांद्य हो जाता है। आयुर्वेद में ऐसा कहा गया है कि रोगाः सर्वे अपि मंदाग्नो, सारे रोग जो है वो जठराग्नि और धातु अग्नि के मंद होने की वजह से होते हैं। और मॉडर्न साइंस के हिसाब से भी यूरिनरी स्टोन होने का सबसे पहला कारण मेटाबॉलिज्म का डिस्टर्ब होना है। उसके बाद मेटाबॉलिज्म जब डिस्टर्ब होता है तो क्या होता है, कुछ सॉलिड पार्टिकल्स जो है वो यूरिन में बढ़ने लगते हैं। हमारे यूरिन में जनरली छियानवे परसेंट जो है वो यूरिन होता है, पानी का भाग होता है, और चार परसेंट सॉलिड्स होते हैं। सॉलिड्स जैसे कि calcium oxalate, uric acid, phosphate, urea, creatinine, carbonate, ऐसे बहुत सारे सॉलिड्स होते हैं जो चार परसेंट यूरिन में होते हैं। लेकिन जब क्या होता है, वाटर यानी कि पानी जो छियानवे परसेंटेज है वो कम होने लगता है और सॉलिड्स की मात्रा बढ़ने लगती है, तब स्टोन की फॉर्मेशन होने लगती है। दूसरा हम देखने जाए चिलेटिंग एजेंट्स जैसे कि साइट्रेट या मैग्नीशियम की कमी होने की वजह से भी होता है। यूरिन की एसिडिटी यानी कि यूरिन की पी एच वैल्यू बढ़ने की वजह से भी यूरिन का यूरिन में स्टोन फॉर्मेशन होने लगता है। अब दूसरा कारण हम देखते हैं, मेटाबॉलिज्म के डिस्टर्ब होने के बाद सुपर सेचुरेशन ऑफ यूरिन होने लगता है, यानी कि यूरिन जो है उसकी सेचुरेशन, उसकी पिच्छिलता, उसका जो गाढ़ापन है, उसकी जो सांद्रता है वो बढ़ने लगती है, जिसको हम आयुर्वेद के हिसाब से सकफ मूत्रम कहते हैं, यानी कि यूरिन में कफ इंक्रीज हो जाना। फिर उसके बाद तीसरे स्टेज में यूरिन में एसिडिटी बढ़ बढ़ने लगती है, जिसको सपित्त मूत्रम कहा जाता है। और उसके बाद आगे अगर हम देखने जाएं तो चौथे स्टेज में स्टोन फॉर्मेशन होने लगता है। स्टोन फॉर्मेशन कैसे होता है कि छोटे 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 क्रिस्टल्स जो है वो हमारी गुर्दे में, हमारी जो गुर्दे हैं, किडनीज हैं, उसमें उसका जो पेपिला का जो भाग है उसमें छोटे छोटे क्रिस्टल्स जो है वो जमा होने लगते हैं। ये क्रिस्टल्स जो है वो जमा होते होते ग्रोथ स्टेज में आते हैं, फिर एग्रीगेशन होता है और स्टोन्स का निर्माण होने लगता है। ये यूरिनरी स्टोन जो है वो दो तीन एम एम से लेके पाँच एम एम तक भी होती है और उससे बहुत बड़ी यानी कि पच्चीस पचास एम एम तक के स्टोन्स भी होते हैं। पांच एम एम तक की जो पथरी है वो हमारी यूरेटर से आसानी से यूरिन के थ्रू बाहर निकल सकती है, लेकिन पांच एम एम से अगर स्टोन की साइज बड़ी होने लगी, क्योंकि हमारी जो यूरेटर है, जो पाइप है, उसकी साइज दस एम एम है, अगर पांच एम एम से बड़ी स्टोन जो है, बड़ी बड़ी पथरी जो है वो हमें ट्रबल यानी कि डिफिकल्टी पैदा कर सकती है। तो दोस्तों ये मैंने आपको बताया कि पथरी का निर्माण कैसे चार स्टेज में होता है। अब हम देखते हैं कि स्टोन जिन लोगों को हो जाता है, जिनके गुर्दे में पथरी हो जाती है, उनको क्या क्या सिम्टम्स देखे जाते हैं। सबसे पहला सिम्टम्स जो है वो अनबेरेबल पेन, बहुत ज्यादा दर्द का एहसास होता है। यहाँ हमारे पीठ के भाग से लेके आगे तक बहुत ज्यादा पेन होता है और यूरिन अगर लगी है तो अर्जेंसी हो जाती है यूरिन जाने की, यानी कि बहुत जल्दी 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 पेशाब जाने की इच्छा होती है। उसके बाद कभी कभी इनकॉन्टिनेंस ऑफ यूरिन हो जाता है, यानी कि यूरिन अटक अटक के आता है या दो धार में यूरिन होता है। फिर कुछ लोगों को जब पेन बढ़ जाता है तो नोशिया की फीलिंग आती है, यानी उबाई आने लगती है, उल्टी जैसा फील होने लगता है। कुछ लोगों को उल्टियां हो जाती हैं और उसमें अगर एक्सेसिव स्टेज हो जाता है तो उसमें फीवर भी आने लगता है। और बर्निंग मिक्चुरेशन यानी कि यूरिन करते वक्त यूरिन पीला होना, येलो होना और यूरिन में जलन महसूस होना, ये भी देखा जाता है। और कुछ स्टेज में हिमेचुरिया यानी कि यूरिन में ब्लड आता हुआ भी देखा जाता है। अब कुछ ऐसे कारण भी हम देख लेते हैं कि जिनकी वजह से यूरिनरी स्टोन होने के चांस बढ़ जाते हैं। जैसे कि हेरिडिटरी है, कुछ लोगों को हेरिडिटी होता है, मदर फादर को भी गुर्दे की पथरी की शिकायत होती है और उनके बच्चों को भी गुर्दे की पथरी की शिकायत होती है। विटामिन डी और कैल्शियम का ज्यादा इंटेक करना, पालक है, फिर मटन है, फिर एग्स हैं, ड्राई फ्रूट्स हैं, इनका ज्यादा सेवन करना, फिर पानी का कम इंटेक करना जो मैंने आपको आगे बताया। और यूरिनरी स्टोन है वो ज्यादातर पुरुषों में देखा जाता है और स्त्रियों में इसका होने का जो प्रमाण है वो पुरुषों की सापेक्ष में बहुत कम होता है। अब दोस्तों मैंने आपको बताया कि यूरिनरी स्टोन होने के क्या क्या कारण हैं, गुर्दे की पथरी किस तरह से बनती है और गुर्दे की पथरी बनने में क्या क्या सिम्टम्स आते हैं जिनको पथरी की शिकायत होती है।
फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कुछ ऐसी आयुर्वेदिक होम रेमेडीज के बारे में कि जिनका सेवन करने से गुर्दे की पथरी आसानी से निकल जाती है। जिन लोगों को गुर्दे की पथरी की शिकायत है उन लोगों को तीन चम्मच ऑलिव ऑयल लेना है और तीन चम्मच नींबू का नींबू का जूस उसके साथ मिक्स करना है। तीन चम्मच ऑलिव ऑयल और तीन चम्मच नींबू का जूस मिक्स करने के बाद उसको रात को सोते वक्त लेना है। और जिन लोगों ने रात को सोते वक्त ये मिश्रण का सेवन किया है उनको सुबह उठ के खाली पेट एक सेब यानी एक एप्पल का सेवन जरूर करना है। इस रेमेडी का आप सेवन करिए कुछ दिनों तक, आपकी गुर्दे की पथरी आसानी से निकल जाएगी। और एक आपको दूसरा आपको तरीका बता देता हूं, आयुर्वेदिक रेमेडी बता देता हूं। पंसारी की दुकान पे जाके आपको कुल्थी लानी है, उसके साथ साथ गोखरू और पाषाण भेद इसका पाउडर मिक्स कर देना है। गोखरू, पाषाण भेद और कुल्थी का पाउडर मिक्स करके वो पाउडर में से एक एक चम्मच सुबह शाम खाना खाने के बाद लेने से गुर्दे की पथरी आसानी से निकल जाती है। एक और बेहतरीन औषधि है आयुर्वेद की, पुनर्नवा। आप पुनर्नवा का पाउडर पचास ग्राम और गोखरू का पाउडर पचास ग्राम मिक्स करके इसका इस मिश्रण का एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम को खाना खाने के बाद सेवन करने से भी पंद्रह से बीस दिन बीस बीस दिन तक इस मिश्रण का सेवन करने से गुर्दे की पथरी जो है वो निकल जाती है। अब आपको कुछ डाइट बता देता हूं कि जिन लोगों को गुर्दे की पथरी है, जिसको जिन लोगों को यूरिनरी स्टोन है, उन लोगों को क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। आपको अगर पथरी की शिकायत है तो आपको क्या नहीं खाना चाहिए। आपको मीट नहीं खाना है, एग्स नहीं खाना है, टोमेटो, ड्राई फ्रूट, ऑयली और स्पाइसी मतलब तला हुआ, तीखा तला हुआ खाना। उसके बाद आपको पालक का सेवन बिल्कुल नहीं करना है, चॉकलेट्स नहीं खानी है, फिर आपको चाय और कॉफी का सेवन अवॉइड करना है। इतनी चीजें आपको अवॉइड करनी है। और क्या खाना है वो भी मैं आपको बता देता हूं। सोडा वाटर का सेवन कर सकते हैं आप। पानी का इंटेक बहुत ज्यादा रखें, दिन में कम से कम तीन से चार लीटर पानी का सेवन करें जिनको गुर्दे की पथरी की तकलीफ है। आपको फ्रेश जूस का सेवन करना आपके लिए हितावह है। आप नींबू के पानी का सेवन कर सकते हैं, नारियल पानी का सेवन भी कर सकते हैं, ज्वारे का जूस जो है, बार्ली वाटर जिसको कहा जाता है, बार्ली वाटर का सेवन करना भी इसमें अच्छा माना जाता है। आप ऑरेंज जूस भी पी सकते हैं, आप मूली का सेवन कर सकते हैं क्योंकि मूली जो है वो मूत्रल है, अच्छे से यूरिन उससे पास होता है। ये सारी चीजों का सेवन जिनको गुर्दे की पथरी की तकलीफ है वो लोगों के लिए सेवन करना हितावह है। तो दोस्तों आज के हमारे वीडियो में सिर्फ इतना ही। आज का हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को आप जरूर से सब्सक्राइब करें, हमारे इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ सारे व्हाट्सएप में, फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे इसको आप जरूर से शेयर करें। अगर आपको पथरी की शिकायत है, आप हमसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो वीडियो कॉलिंग के माध्यम से नीचे दिए गए नंबर पे आप हमसे कांटेक्ट करके हमसे भी दवाई घर पे बैठे हुए मंगा सकते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, अगले वीडियो के साथ जल्द मिलेंगे। धन्यवाद।